भारत और चीन के बीच पहले ही तनाफ का माहौल था लेकिन गलवान घाती में भारते जवानों की शहादत के बाद हालात और भी खराब हो गए हैं इन सब के बीच अमेरिके इंटेलिजन्स के एक रिपोर्ट ने चीन को बेनकाप कर दिया है इस रिपोर्ट के बाद साफ हो गया है कि चीन पूरी दुनिया से सच्छो पा रहा है एक रिपोर्ट देखिये रिपोर्ट में हुए दस खुलासों की बात करें तो उसमें कहा गया है चीन ने भारते जवानों पार प्लानिंग के साथ हमला किया था चीनी आर्मी के वेस्ट थेटर, कमांटर, जाओ जोंकी ने हमले का देश दिया था चीन ने मारे गए सैनेकों के लिए सबसे छुप कर मेमोरियल सर्विस रखी और इसकी फोटो और वीडियो सोशल मीडिया से हटा दी चीन की ओर से जड़ब की प्लानिंग थी, लेकिन उसके खुद के 35 से ज़ादा जवान मारे गए चीन भारत को पड़ोसी देशों के साथ उलज़ा कर रखना चाहता है ताकि भारत की अमेरिका से दूरी बनी रहे के सरकारी मीडिया ने भी इसके बारे में कुछ नहीं छापा, सोशल मीडिया में जो कुछ लिखा गया उस पर चीन ने सेंसर लगा दिया अमेरिके इंटेलिजन्स की इस रिपोर्ट से साफ है कि चीन अपने सैनिकों की मौत का अंकड़ा जान बूच कर छुपा रहा है इस रिपोर्ट के सामने आने के बाद पहले से दुनिया के नजरों में खटक रहे चीन की एक बार फिर किरकिरी होना तै है डीबी लाइफ के रिपोर्ट